ओम नारायण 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 नारायण। जय जगन्नाथ। सभी मित्र एक बार कमेंट सेक्शन में जय जगन्नाथ का जय घोष कर दीजिए। आज हम बात करने वाले हैं StarPlus की आने वाली नई एक टीवी सीरियल, जिसे StarPlus पर भी रिलीज़ किया जाने वाला है और साथ में ही DisneyPlus Hotstar पर भी उसके एपिसोड्स रिलीज़ होंगे। उसका नाम है Vidrohi. आ, कल ही <clears throat> कल ही नहीं <clears throat> पिछले चार पाँच दिनों से इसके छोटे छोटे प्रोमोज रिलीज़ किए जा रहे हैं। सबसे पहले राजकुमारी कल्याणी जी का जो कैरेक्टर था, उसे जो पात्र था उसे इंट्रोड्यूस किया गया था करीब चार दिन पहले। और उसके बाद में Baxi Jagabandhu जी, भारतीय मुक्ति संग्राम के सबसे पहले स्वतंत्रता सेनानियों में से एक, उनके पात्र को इंट्रोड्यूस किया गया। कल ही वो वीडियो अपलोड किया गया है। करीब एक लाख दस हज़ार के करीब व्यूज़ मिले हुए हैं उस वीडियो को। ये जो Vidrohi TV Serial है वो अठारह सौ सन 1817 में जो भारत के सबसे पहले स्वतंत्रता संग्रामों में संग्रामों में से एक पाइका स्वतंत्रता संग्राम पर इस टीवी सीरियल की कहानी आधारित होने वाली है। ये जो पाइका स्वतंत्रता पाइक स्वतंत्रता संग्राम है, ये भगवान जगन्नाथ जी के आशीर्वाद से Baxi Jagabandhu जी के नेतृत्व में लड़ा गया था। अब यहाँ पर मैं जानबूझकर सोच समझकर ही पाइक स्वतंत्रता संग्राम ये कह रहा हूँ, पाइक विद्रोह नहीं कह रहा हूँ, जो कि सामान्यतः कहा जाता है, पाइक विद्रोह कहा जाता है उसे, पर वो विद्रोह नहीं था, वो एक स्वतंत्रता संग्राम था। ये जो विद्रोह शब्द है ना, ये हमें उपयोग नहीं करना चाहिए, कम से कम मेरा मत ऐसा है। इसे विद्रोह क्यों कहना? विद्रोह इस शब्द को बहुत ही नकारात्मक रूप में उपयोग किया जाता है। विद्रोह का अर्थ होता है किसी के प्रति किया जाने वाला द्रोह, शत्रुतापूर्ण कार्य, विशेषतः शासन के विरुद्ध, राज्य जो किस जिसका राज्य है, जिसका शासन शासन है, जो सरकार है, उसके विरुद्ध जो एक द्रोह किया जाता है, शत्रुतापूर्ण जो कार्य किया जाता है, उसे विद्रोह कहा जाता है। विद्रोह और क्रांति, इन दोनों शब्दों में बहुत ज़्यादा अंतर है। क्रांति इस शब्द को सकारात्मक रूप में उपयोग किया जाता है, किसी सकारात्मक उद्देश्य से किए गए आंदोलन को क्रांति कहा जाता है, पर विद्रोह इसके बिल्कुल अपोजिट है। विद्रोह को एक नकारात्मक रूप में उपयोग किया जाता है, जिसका उपयोग मतलब जिसको हम द्रोह भी कह सकते हैं। द्रोह उसका एक समानार्थी शब्द है विद्रोह का, द्रोह, राजद्रोह, या एक अनार्की, एक अराजकता का वातावरण उत्पन्न करने के लिए किया गया कार्य, इसके लिए विद्रोह शब्द का उपयोग होता है। तो जो पाइक स्वतंत्रता संग्राम है वो हमारे भारत के सबसे पहले सर्व सबसे पहले लड़े गए ऐसे स्वतंत्रता संग्रामों में से एक वो स्वतंत्रता संग्राम है। वो विद्रोह नहीं था, ब्रिटिश कोई यहाँ के शासक नहीं थे, वो विदेशी आक्रमणकारी थे जो यहाँ की सभ्यता को नष्ट करने के लिए आए थे और यहाँ की सभ्यता को नष्ट करने को वो सिविलाइज्ड करना कहते थे। उनके अनुसार यहाँ की जो संस्कृति है, जो भारतीय सनातन वैदिक संस्कृति है, इसको नष्ट करके वो हमें सिविलाइज्ड कर रहे थे। ये उनका मुख्य उद्देश्य था। वो विदेशी आक्रमणकारी थे, वो यहाँ के शासक नहीं थे। इसके लिए विद्रोह ये शब्द मुझे कहीं से भी किसी भी प्रकार से सही नहीं लगता है। और इस आ, सीरियल का जो नाम है वो भी उन्होंने Vidrohi रखा है। मैं अगर StarPlus में से कोई देख रहा हो तो मैं उनसे प्रार्थना करूंगा कि देखिए अभी तक आपने डेट भी तय नहीं की कि कब से इसको दिखाने वाले हैं, तो प्लीज़ मैं प्रार्थना करता हूं आप सभी मित्र भी प्लीज़ इसके लिए आ, कमेंट करिए StarPlus को कि ये जो Vidrohi नाम है वो सही नहीं है, इसे संघर्ष नाम दीजिए या फिर भारतीय मुक्ति संग्राम या जो भी बहुत सारे अलग अलग नाम दिए जा सकते हैं, पर विद्रोह नाम, Vidrohi नाम मुझे कहीं से भी सही नहीं लगता है। अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता संग्राम था उसे भी अंग्रेज Vidrohi कहते थे कि भाई सब सिपाहियों ने हमारे विरुद्ध विद्रोह कर दिया, पर वो विद्रोह नहीं था, वो स्वतंत्रता संग्राम था। स्वतंत्रवीर सावरकर जी ने उसे सबसे पहले उस पर पुस्तक लिखकर उसे स्वतंत्रता संग्राम का नाम दिया था। और ये जो पाइक स्वतंत्रता संग्राम है इसे भी मोदी सरकार ने अभी चार वर्ष पहले ही सबसे पहले स्वतंत्रता संग्राम का नाम दिया है। आ, अभी देखिए सन 2017 में इस विद्रोह के 200 वर्ष पूरे होने पर, 200 वर्ष पूरे हुए थे 2017 में, 200 वर्ष पूरे होने पर भारत सरकार ने घोषणा की कि 1817 के पाइक पाइक विद्रोह को अगले शैक्षणिक सत्र से इतिहास की पाठ्य पुस्तकों में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में स्थान दिया जाएगा। तो जब सरकार ने, मतलब चलो इतिहास में जो भी वामपंथी इतिहासकारों ने जो लिख के रखा है, ब्रिटिशों ने जो लिख के रखा है, वो तो आज हमें बदलने की आवश्यकता है ना। और जब सरकार ने इसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा है तो अब हम इसे विद्रोह क्यों कहें, हमें इसे पाइक स्वतंत्रता संग्राम ही कहना चाहिए। चलिए, ये विद्रोह शब्द के बारे में मेरी जो असहमति थी या इस सीरीज़ का, इस सीरियल का जो टाइटल है Vidrohi, इससे मेरी जो असहमति थी वो बातें मैंने आपको बताई। अब थोड़ा सा आ, इस Teaser के बारे में, प्रोमो के बारे में और इतिहास के बारे में थोड़ी सी हम चर्चा करते हैं। तो देखिए, कल का जो प्रोमो था उसमें Baxi Jagabandhu जी के पात्र को इंट्रोड्यूस किया गया है, जिनका पूर्ण नाम था जगबंधु विद्याधर महापात्र भ्रमरबर राय। वे भारतीय मुक्ति संग्राम के सबसे आरंभिक योद्धाओं में से एक थे। प्रोमो में हम देखते हैं कि भगवा गमछा उन्होंने पूरे शरीर पर ओढ़ा हुआ है। वे भगवान जगन्नाथ जी के दर्शन करने के लिए जाते हैं उनके साथियों के साथ में, पर वहाँ पर जो अंग्रेज़ अधिकारी है, ब्रिटिश अधिकारी, वो मना कर देता है कि भाई कर देना पड़ेगा तभी जगन्नाथ जी के दर्शन कर सकते हैं, कर नहीं तो दर्शन नहीं। इस पर Baxi Jagabandhu जी कहते हैं कि पुरी में भगवान जगन्नाथ जी के दर्शन पर ये जो तुमने कर लगाया है, ये कर लगाकर तुमने अपने विध्वंस को, अपने विनाश को ही आमंत्रण दिया है, न्योता दिया है। इस पर अंग्रेज अधिकारी कहता है, जिसकी रगों में डर बहता है वो हमें क्या डराएगा। इसके बाद में Baxi Jagabandhu जी के जो साथी थे वो वे सब अंग्रेज़ों पर आक्रमण करते हैं तीर से। और अगले सीन में हम देखते हैं कि Baxi Jagabandhu जी उस अंग्रेज़ अधिकारी को पकड़ते हैं और उसके बाद वहाँ पर डायलॉग है, जिस मिट्टी पर मेहमान बनकर आए उसी को मिट्टी में मिला दिया, बहुत हुआ अतिथि देवो भव, अब होगा अतिथि स्वाहा भव। तो कुल मिलाकर प्रोमो मुझे पसंद आया। इसके पहले भी राजकुमारी कल्याणी जी के पात्रों को जो दिखाया गया है वो प्रोमो भी मुझे पसंद आया था। तो प्रोमो सब सही है, पर ये जो विद्रोह कहा गया है ये मुझे सही नहीं लगा। और इस प्रोमो के अंत में भी जो वॉइस ओवर है उसके माध्यम से कहा गया है कि ये तो बस शुरुआत है, अंग्रेज़ों के विरुद्ध किस हद तक लड़ेगा Baxi Jagabandhu. सबसे पहले विद्रोह की कहानी, ये वॉइस ओवर में आगे कहा गया है, सबसे पहले विद्रोह की कहानी, जो कि मुझे सही नहीं लगा। इसे ये कहना चाहिए था कि सबसे पहले स्वतंत्रता संग्राम की कहानी। वैसे ये बहुत प्रसन्नता की बात है कि StarPlus पाइक स्वतंत्रता संग्राम पर एक टीवी सीरियल लेकर के आ रहा है, जिसके लिए मैं उनका धन्यवाद करता हूँ। इसके बारे में विकिपीडिया पर जो कुछ थोड़ा सा इतिहास के बारे में लिखा गया है वो मैं थोड़ा आपको पढ़कर बताता हूँ। और जो पाइक स्वतंत्रता संग्राम का जो हिंदी वर्जन है, हिंदी जो आर्टिकल है, वो मैं आपको पढ़कर बता रहा हूँ विकिपीडिया का, अंग्रेजी नहीं। मैंने कई बार देखा है विकिपीडिया पर भी जो अंग्रेजी वर्जन होता है ना, किसी भी विषय का अंग्रेजी आर्टिकल होता है, उसमें थोड़ा एक लेफ्ट की तरफ झुकाव होता है जिसने वो आर्टिकल लिखा हुआ है, पर जो हिंदी वर्जन होता है उसमें वो लेफ्ट की तरफ झुकाव कम होता है। तो ये हिंदी जो, जो वर्जन है, आर्टिकल है इस विषय पर, वो मैं पढ़कर बताता हूँ। यहाँ पर उन्होंने पाइक विद्रोह शब्द का उपयोग किया है, इसलिए मैं पढ़ते समय वही शब्द का उपयोग करता हूँ। पाइक विद्रोह उड़ीसा में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की शोषणकारी नीतियों के विरुद्ध उड़ीसा में पाइक समाज के लोगों द्वारा किया गया एक सशस्त्र, व्यापक आधार वाला और संगठित विद्रोह था। इस विद्रोह ने पूर्वी भारत में कुछ समय के लिए ब्रिटिश राज की जड़ें हिला दी थी। ये विद्रोह शब्द पता नहीं पढ़ने में ही सही नहीं लगता। पाइक उड़ीसा की एक पारंपरिक भूमिगत रक्षक सेना थी। वे योद्धाओं के रूप में वहां के लोगों की सेवा भी करते थे और पाइक लोगों ने भगवान जगन्नाथ जी के आशीर्वाद लेकर Baxi Jagabandhu जी के नेतृत्व में 1817 में यह विद्रोह किया था। शीघ्र ही यह आंदोलन पूरे उड़ीसा में फैल गया, किंतु अंग्रेजों ने निर्दयतापूर्वक इस आंदोलन को कुचल दिया था। बहुत से वीरों को पकड़कर दूसरे द्वीपों पर भेजकर कारावास का दंड दे दिया गया था। कुछ इतिहासकार इसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहते हैं। भाई कुछ इतिहासकार क्यों?
सभी को इसे भारत का सर्वप्रथम स्वतंत्रता संग्राम ही कहना चाहिए। पाइक विद्रोह को उड़ीसा में बहुत ही उच्च सम्मान प्राप्त है और बच्चे अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़ाई की वीरता भरी कहानियां पढ़ते हुए ही बड़े होते हैं। पर दुर्भाग्य यह है कि इस विद्रोह को राष्ट्रीय स्तर पर वैसा महत्व प्राप्त नहीं है। पर 2017 में आ, सरकार ने इसके लिए प्रयास किए और अगले शैक्षणिक सत्र से जो इतिहास के पाठ्यपुस्तक है उसमें इसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में स्थान दिया जाएगा। मूल रूप से पाइक ओडिशा के गजपति शासकों के किसानों का एक असंगठित सैन्य दल था जो युद्ध के समय राजा को सैन्य सेवाएं मुहैया कराते थे और शांति काल में खेती करते थे। इन्हीं लोगों ने 1817 में Baxi Jagabandhu जी के Baxi Jagabandhu विद्याधर जी के नेतृत्व में ब्रिटिश राज के अन्यायी शासन के विरुद्ध झंडा उठाया था। तो ये कुल मिलाकर एक संक्षेप में इसका इतिहास है। इस बारे में और भी थोड़ी सी जानकारी विकिपीडिया पर पेज पर थी, पर वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। आप गूगल पर भी इसके बारे में और जानकारी पढ़ सकते हैं। तो अब पता नहीं, ये एक टीवी सीरियल है तो काफ़ी बड़ी होगी और एक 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 दिन एक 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 एपिसोड शायद रिलीज़ होगा इसका, शायद नहीं वैसे ही रिलीज़ होगा। अब टीवी सीरियल है तो StarPlus पर, तो इतना समय तो मुझे नहीं मिल पाएगा, पर अगर संभव हुआ तो मैं इसे देखने का प्रयास अवश्य करूँगा। पर अगर कोई Web Series होती जिसे केवल आठ या दस एपिसोड में थोड़ा और क्रिस्प इस प्रकार से अगर बनाई जाती तो ज़्यादा बढ़िया रहता है, ऐसा मुझे लगता है। पर फिर भी चलिए, टीवी सीरियल है, कितने एपिसोड्स होंगे ये तो अभी हम नहीं कह सकते, कितने दिन तक चलेगी ये भी नहीं कह सकते, पर हो सका तो मैं इसे देखने का प्रयास करूंगा। बाकी आप सभी मित्र Vidrohi इस टीवी सीरियल के लिए कितना उत्सुक है, आपको ये प्रोमोज कैसे लगे मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताइए। और अगर आपको Video pasand aaye तो वीडियो को Like और Share करना बिल्कुल भी मत भूलना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।